मैं इस समय मौजूद हूं चंदौली जनपद के बलुआ घाट में। चंदौली जनपद वही जनपद जिसे धान का कटोरा भी कहा जाता है, लेकिन 2024 लोकसभा चुनाव में यहाँ के क्या मुद्दे हैं, स्थानीय मुद्दे क्या हैं और गंगा किनारे कितना विकास हुआ है, इन सभी मुद्दों को लेकर हम बातचीत करेंगे यहाँ के लोगों से कि आखिर गंगा कितनी साफ हुई है। और बात की जाए अगर चंदौली जनपद की तो यहाँ से Mahendra Nath Pandey जो आ, मंत्री भी रहे हैं, वो दो बार से यहाँ चुनाव जीत रहे थे और तीसरी बार भी बीजेपी ने उन्हीं पे विश्वास जताया है। तो आखिर हैट्रिक लगाने में कितना कामयाब होंगे? और पूर्व मंत्री रहे सपा से प्रत्याशी Virendra Singh यहाँ चुनावी मैदान में हैं, तो आखिर क्या होगा, यहाँ की जनता का मूड क्या होगा? अगर बात करें तो लहर के विपरीत यहाँ की जनता चलती है, लेकिन लोगों से बातचीत करेंगे कि आखिर गंगा किनारे कितना विकास हुआ है, गंगा कितनी साफ हुई है। अगर बात की जाए गंगा किनारे तो गंगा सबकी पाप धुलती है, लेकिन इस बार किस किसका पाप धुलेंगी और किसे अपने आप में समाहित करेंगी। आइए हम आपको लेकर चलते हैं जनता के बीच और लोगों से बातचीत करेंगे और जानेंगे कि आखिर चंदौली लोकसभा क्षेत्र में उनका मूड क्या है। तो आखिर कितना बदला है चंदौली, और हम इसमें बलुआ घाट पे हैं, हमारे साथ कुछ लोग मौजूद हैं, उनसे बातचीत करेंगे। गंगा किनारे हैं और गंगा की बात करेंगे। सबसे पहले गंगा पे ही सवाल, गंगा कितना बदली?
माँ गंगा जब से पूज्य प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की सरकार आई है 2014 में, आप देखते होंगे कि अविरल गंगा, निर्मल गंगा जैसे कार्यक्रम और एक बोर्ड बनाया गया माँ गंगा के नाम से, और यहाँ की स्वच्छता और यहाँ के चहुओर विकास, यहाँ के सांसद आदरणीय डॉक्टर Mahendra Nath Pandey जी जो विकास पुरुष के नाम से जाने जाते हैं, उन्होंने किस प्रकार से किया है। तो 14 से फिर 19 और यहाँ 2022, यहाँ पुनः डॉक्टर Mahendra Nath Pandey जी लगभग डेढ़ से दो लाख वोटों से विजयी होने जा रहे हैं।
चलिए कुछ और लोग हैं उनके बीच भी चलेंगे। क्या लगता है इस बार हैट्रिक लगाने में कामयाब होंगे?
बिल्कुल कामयाब होंगे, क्योंकि इस क्षेत्र में जिन चीज़ों के लिए, जिन कार्यों के लिए इस क्षेत्र की जनता हिम्मत हार चुकी थी और उन्होंने ये विचार बना लिया था कि ये काम नहीं हो पाएंगे हमारे क्षेत्र में, जैसे सड़कों से संबंधित हो गया, जैसे चिकित्सा से संबंधित हो गया, जैसे बिजली और पानी से संबंधित हो गया, तो इन सारी चीज़ों से संबंधित योजनाओं से जिन जो जो लोग हार चुके थे उसको माननीय Mahendra Nath Pandey जी ने, माननीय बाबू जी ने उसको पूरा करने का काम किया। जैसे आप चंदौली का जो ओवरब्रिज ही देख लीजिए, वो इतना मतलब वहाँ पे परेशानी होती थी कि लोगों को घंटे घंटों लाइन लगाना पड़ता था वहाँ पे। लेकिन बहुत सारे सरकार, बहुत सारी सरकारें आई और गईं, लेकिन कोई भी सरकार इन सारे कामों को नहीं करवा पाई। लेकिन वहाँ उतने कंजस्टेड एरिया में, उतने आ, कम जगह जगहों में उन्होंने ओवरब्रिज बनवाने का काम किया।
आपके पास आएंगे। अगर बात की जाए गंगा के किनारे की बात की जाए तो गंगा के किनारे कितना बदलाव हुआ?
जी, गंगा किनारे आप देख सकते हैं कि हम लोग शुरुआत में जैसे कि यहाँ पे एक ट्रांसफार्मर मूलभूत सुविधाओं में होती थी कि हमारे यहाँ ट्रांसफार्मर जल गया तब एक हफ्ते सांसद जी के यहाँ फ़ोन करिए, एक हफ्ते लगता था आने में, एक हफ्ते दिन रात लाइट रहती थी। लेकिन जब से माननीय डॉक्टर Mahendra Nath Pandey जी ने यहाँ का कार्यभार संभाला, ये मूलभूत सुविधाएं जो थी हमारी, ये एक फ़ोन आप करिए ट्रांसफार्मर आपका बदल गया, चौबीसों घंटे लाइन पर्याप्त क्षेत्र में रह रही है। आप ये पक्के घाटों का निर्माण देख सकते हैं, जेट्टी यहाँ पे बना है, इसको आप देख सकते हैं। और यहाँ से जुड़ी जितनी भी मूलभूत सुविधाएं थी लोगों को आपके यहाँ सांसद के यहाँ पहुँचाने में, यहाँ पे Mahendra Nath Pandey जी के बनने पे आदमी आराम से उनसे मिल पाता है, अपनी योजनाओं के बारे में बता पाता है।
आ जाइए आप लोग भी आ जाइए इधर, आ जाइए, आ जाइए इधर आ जाइए।
और यहाँ के सड़कों की बात जो थी, सड़क खस्ता हाल थी, माननीय Mahendra Nath Pandey जी के आने के बाद आप मटकुट्टा गेट देख लीजिए, वहाँ पे लगभग
बदलाव हुआ। चलिए अगर हम बात करें गंगा किनारे तो गंगा किनारे चौमुखी विकास कहा जाता है, क्योंकि गंगा में खेती भी होती है और कहा जाता है गंगा सबकी पाप भी धुलती है। लेकिन इस बार क्या होगा, क्योंकि मुकाबला कहा जा रहा है कि बहुत कड़ा मुकाबला है। सपा से पूर्व मंत्री Virendra Singh यहाँ चुनाव लड़ रहे हैं और कुछ लोगों में Mahendra Nath Pandey को लेकर नाराजगी भी है, तो ये नाराजगी का असर कितना दिखे?
देखिए, नाराजगी कोई कुछ नहीं यहाँ पे है, लोगों को दुर्भावना फैलाई जा रही है विपक्षी के द्वारा, ताकि विपक्ष के पास कोई मुद्दा नहीं है और भटकाने की कोशिश। अरे नाराजगी तो वहाँ है सपा के पास, जो दलबदलू नेता को उन्होंने टिकट दिया है, दलबदलू नेता को उन्होंने टिकट दिया, नाराजगी तो पूरे सपा में है। डब्लू जी से पूछ लीजिए, माननीय रामकृष्ण जी से पूछ लीजिए, उनके पास धरातल के नेता नहीं है सपा के।
अगर हम बात करें गंगा की तो गंगा के किनारे कितना विकास हुआ? गंगा के कहा जाता है ना गंगा के किनारे जब जो है चौमुखा विकास होता है, लेकिन वो विकास कितना हुआ है, क्योंकि आ, बात करें तो गंगा में खेती भी होती है काफी जो है, उसके साथ ही अगर कहा जाए तो कई चंदौली में अगर बात की जाए तो चंदौली को धान का कटोरा भी कहा जाता है, तो कितना उस स्तर पे कितना विकास हुआ चौदह से लेकर चौबीस तक?
बहुत दूर तक हम नहीं जाएंगे भाई साहब, बस बलुआ, बलुआ में जहां हम खड़े हैं वहाँ की जिस जगह पे हम खड़े हैं माननीय डॉक्टर Mahendra Nath Pandey जी का then है। आप देख लीजिए सामने विकास आप कुछ झलक रही है। जहां हमको बाबतपुर से जमनिया जाने में चार घंटे पाँच घंटे लग जाते थे, दो घंटे में हम जमनिया पहुंच रहे हैं।
विकास हुआ है क्या भैया, क्या लगता है कितना विकास हुआ?
अपने कैमरामैन को आप बुलाइए, शुरुआत करते हैं कि गंगा जी के किनारे ही हम खड़े हैं, आपका कैमरामैन आए और देख ले कि नहीं कितनी सफाई हुई।
ये नहीं, सफाई सफाई तो ये गंदगी तो हम ही आप करते हैं।
नहीं, वो गंदगी हम स-, क्या, क्या करते हैं वो अलग, आप मुद्दे से मत भटकाइए। आपने क्या पूछा कि नहीं गंगा के किनारे, और आपका शायद आशय है कि गंगा के किनारे के गांव का क्या विकास हुआ है, यही ना। देखिए, अभी मैं भाइयों के अपने सुन रहा था, आप पूछ के आ रहे हैं, ये लोग जवाब क्या दे रहे हैं। गंगा के किनारे का आपने एक धान के कटोरे का नाम लिया, ठीक है, धान के कटोरे के संबंधित आप बात करिएगा, जो चीज़ें किसानी से संबंधित है। कमलापति के बाद, कमलापति के बाद कुछ काम अगर नहरों पे हुआ है या नहरों की क्षमताओं को अगर डबल किया गया है तो रामकिशन यादव के समय में डबल किया गया था उसको। आप कटोरे की बात करिएगा तो एक बगल का ही गांव है महुअर कला, आज के डेट में एक व्यक्तिगत एक गांव वो सबसे ज़्यादा धान देता है, वो नहरों का काम महेंद्र पांडे जी ने नहीं किया है। देखिए, विकास के मुद्दे की बात करिएगा, विकास के मुद्दे की बात करिएगा और लोगों के जुड़े हुए बात की बात करिएगा अगर, तो जिस विभाग से डॉक्टर Mahendra Nath Pandey जी जिस विभाग से मंत्री थे, आप सवाल ये होगा कि उनके विभाग से चंदौली जिले को क्या मिला है, क्या मिला है? एक हैवी उद्योग मंत्री थे, मतलब भारी उद्योग मंत्रालय थे, क्या उन्होंने दिया है यहाँ पे एक भी रोजगार, बच्चों को रो, रोजगार अपने विभाग से दिया है? हम ये सवाल है जनता का। दुर्भावना है क्या है, हम इसमें नहीं जाएंगे। जेन्युइन जो है, जेन्युइन चीजें जो है यही है कि क्या।
चलिए इसका जवाब जान लेते हैं पहले। क्या भैया, क्या लगता है कितना, कितना विकास हुआ है?
देखिए, हमारे साथी कुलदीप जी ने बताया, उनका हार्दिक स्वागत है। आप ये समझिए कि 2017 से पहले बलुआ घाट, पतित पावनी मोक्षदानी पश्चिम वाहिनी ये घाट है। हिमालय से लेके बंगाल की खाड़ी तक गंगा दूसरी धाराओं में बहती हैं। यहाँ जहाँ खड़े हैं इस धरती की ये ताकत है कि गंगा की धारा को भी मोड़ देती है। आप उस धरती पे खड़ा हैं। यहाँ पीपल के पेड़ के नीचे ये कहा जाता है कि नैहर सासू की गंगा है, मतलब नैहर और ससुरे। इधर 50 गांव में जो औरतों की शादी होती है, लड़कियों की, हमारी बहनों की, उनके घर के जो शव जलते हैं, जो मुर्दा जलता है, वो इसी घाट पे जलता है। इस घाट को कहते हैं कि नैहरे और ससुरे दोनों का गंगा है। इस घाट पर पीपल के पेड़ के नीचे टूटे फूटे धर्मशाला में बैठने के अलावा हमारे पास कोई सौ यात्रियों के पास विकल्प नहीं था कि वो बैठ के यहाँ शव जला सकें। डॉक्टर Mahendra Nath Pandey जी के सांसद बनने के बाद, पूज्य नरेंद्र मोदी जी के प्रधानमंत्री बनने के बाद और दुनिया नहीं देश में पहली बार किसी रिवर के नाम पर मंत्रालय बनाने के बाद गंगा का मंत्रालय बना। देश नहीं पूरी दुनिया में होली रिवर के नाम पे मिनिस्ट्री बनी और उस मिनिस्ट्री के बनने के बाद यहाँ 200 से अधिक करोड़ के घाट पे आप खड़े हैं, बगल के पक्के घाट पे आप खड़े हैं। मणिकर्णिका घाट के बाद यदि कहीं सौदा स्टैंड में जलता होगा गंगा जी के बढ़ने के बाद, तो वह सौदा स्टैंड भी यहाँ पे बना हुआ है। यहाँ जिला पंचायत से टीन सेट भी लगे हुए हैं। आपको मैं कमलापति जी की बात हमारे साथी बता रहे थे। कमलापति जी मुख्यमंत्री थे स्टेट के और उनको नेता नहीं देवता हम कहते हैं, लेकिन सिर्फ देवता या नेता होने के कारण रामचंद्र जी का भी जन्म हुआ तो बलुआ नहीं आए, प्रयाग नहीं गए। एक सीमित क्षेत्र में सारे लोगों का मर्यादा पुरुषोत्तम के रूप में है और उनका जीवन आदर्श पुरुष के रूप में मर्यादा पुरुषोत्तम का है। और डॉक्टर Mahendra Nath Pandey का जीवन घोषित रूप से ईमानदार और कर्तव्यनिष्ठ कार्यकर्ता का है।
चलिए चलिए और लोगों से भी बात कर लेते हैं। भैया कितना बदला, अगर गंगा के किनारे के गांवों की बात करें तो कितना बदलाव?
बदलाव तो बहुत हुआ है, उसका तुलना करेंगे तो कम है जितना महेंद्र पांडे जी ने काम किया है। और अगर पार्टी की विरोध सपोर्ट की बात करते हैं तो जो समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी हैं, आज कभी समाजवादी पार्टी में कभी कार्यकर्ता रहे ही नहीं है। पहली बात, जब यादवों की बात करते हैं आज, तो यादव जो नाराज हैं समाजवादी पार्टी से, तो मुलायम सिंह के ज़माने में सारे लोग को जोड़ के चलते थे। तमाम यादव, बलराम यादव, मित्र यादव, रमाकांत, उमाकांत, भालचंद, सारे यादवों को टिकट मिलता था। आज पूरे प्रदेश में सिर्फ परिवार को छोड़ के किसी को टिकट नहीं मिला है, इसलिए कम से कम 25% यादव नाराज हैं समाजवादी पार्टी से।
चलिए भाई, नाराजगी है, लेकिन बात करें अगर विकास की तो गंगा किनारे कितना विकास, गंगा कितनी साफ?
बहुत साफ है, बहुत ज़्यादा साफ है। डॉक्टर Mahendra Nath Pandey यहाँ का घाट बनवाए हैं, हर चीज़ किए हैं। और सपा सपा तो राम भक्तों पर गोली चलवाई है और उसको वोट देना चाहिए? बताओ, नहीं देना चाहिए।
अब तो रामलला आ गए।
रामलला आ गए सब, अब मोदी जी भी आएंगे।
चलिए चलिए कुछ और लोग हैं उनसे भी बात कर लेते हैं, क्योंकि अगर बात करें विकास की तो कितना बदलाव हुआ, कितना विकास हुआ?
आप देखिए हर क्षेत्र में, सिर्फ गंगा के किनारे ही नहीं, अभी आदरणीय अरविंद पांडे जी ने गंगा के किनारे क्या हुआ है सारे विषय को विस्तृत रूप से आपके सामने रखा है। लेकिन आप देखिए प्रदेश के हर क्षेत्र में, मेडिकल के क्षेत्र में, पहले हमारे होनहार युवा बहुत पढ़े लिखे, बहुत शिक्षित, लेकिन कॉलेज के अभाव में पढ़ नहीं पाते थे, उनकी कहीं ना कहीं उपेक्षा हो जाती थी। लेकिन आज मोदी जी की सरकार बनने के बाद, प्रदेश में आदरणीय योगी जी की सरकार बनने के बाद अब किसी युवाओं की उपेक्षा नहीं हो पाती है शिक्षा के क्षेत्र में।
कुछ और लोग हैं उनके बीच भी चलते हैं। आपने तो पूरा एकदम गेरुआ धारण ही कर लिया है। राधे राधे।
राधे राधे।
क्या लगता है इस बार क्या है जनता का मूड क्या है? अगर बात करें 2014 से लेके 24 तक, इन 10 सालों में कितना बदला?
इन दस सालों में बहुत कुछ बदला और जनता का मूड तो वही है कि जो राम को लाए हम उनको लाएंगे। और बात कर लें अगर चंदौली लोकसभा क्षेत्र की, तो हम डॉक्टर Mahendra Nath Pandey जी तीसरी बार लगातार डेढ़ लाख से ज़्यादा वोटों से जीतने जा रहे हैं और, और उनकी ये जीत भी हर वर्ष की बात ही, इस बार भी इस चंदौली जिले की जनता के नाम, विकास के नाम समर्पित रहेगी।
मतलब हैट्रिक लगा लेंगे। क्या भैया क्या कहना है, विकास हुआ है जिस तरह से बता रहे हैं?
देखिए, पेशे से हम अधिवक्ता हैं और विकास तो हुआ है।
गंगा किनारे कितना विकास हुआ?
जहां आप खड़े हैं आपके पैर में खांच नहीं लगा है, मिट्टी नहीं लगी है, इतने से ही आप अनुमान लगा सकते हैं कि नहीं आपका यहाँ विकास हुआ है। जब बचपन में हम लोग आया करते थे, थोड़ी सी जवानी भी आई, फिर भी उस समय इसी तरह से कचड़े का माहौल रहता था, लेकिन आज हम स्वच्छ तरीके से यहाँ पे खड़े हैं, तो लिहाजा विकास हुआ है। पांडे जी ने विकास किया है, मोदी जी ने भी।
गंगा कितनी साफ हुई? अगर बात करें हम गंगा की तो गंगा कितनी साफ हुई पहले से?
आप माँ गंगा के सामने समक्ष खड़े हैं, अजुली में पानी उठाइए और देख लीजिए कितना साफ है। प्रत्यक्ष को प्रमाण की क्या आवश्यकता है।
गंगा तो उतनी साफ हुई है।
600 किलोमीटर दूर हो गया है, यहाँ पे पश्चिम में बही हुई हैं, पूरे भारत में कहीं नहीं बसी हैं। थोड़ा सा देख लीजिए कि एकदम मछलियाँ चल रही हैं, साफ दिख रहा है, छोटी छोटी मछलियाँ चल रही हैं, वो अपने पानी में खेल रही हैं, कूद रही हैं, जो भी उनके बच्चों के साथ, और साफ एकदम दिख रहा है पानी में। प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता नहीं होती है श्रीमान जी। उनके विपक्ष के जो प्रत्याशी आए हैं कि राजपूत को हम दे देंगे तो नहीं वोट यहाँ कट जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। मंदिर बन गया है, हम फिर जा रहे हैं। कहाँ जा रहे हैं आपको बता दें कि भगवान भोलेनाथ का कपाट खुल चुका है, अब हम कृष्ण जन्मभूमि की तरफ आगे बढ़ चुके हैं और इस बार जीतेंगे तो कृष्ण जन्मभूमि का हम बहुत सुंदर तरीके से विकास करेंगे और राधे राधे करते हुए दर्शन करेंगे। जय।
चलिए, इन्होंने तो बता दिया कि आ, क्या हुआ, विकास कितना हुआ है। गंगा किनारे अगर हम बात करें तो गंगा किनारे जिस तरह से कहा जा रहा है, इन्होंने कहा कि यहाँ जिस घाट पे मौजूद है यहाँ मिट्टी लग जाती थी, घाट बन गया, सौदा स्थल बन गए, काफी उन्होंने विकास की बात की। अगर देखा जाए इन 10 सालों बदलाव कितना दिखा?
दस सालों की बदलाव की अगर बात करेंगे ना, तो सबसे बड़ी चीज़ है कि यहाँ के लोगों का हालात क्या बदला, यहाँ के लोगों का हालात क्या बदला। तीसरी बात यह है कि यहाँ के लोगों का जो लोग हैं उनके पुत्र, उनके जो है भविष्य कितने बदले, क्या बदला। मैं ये भी बता दूं कि सैनिक जो है, जो था है ना, वो अग्निवीर हो गया, चार साल में बूढ़ा होके घर आ गया, ठीक है। बदलाव की बात करेंगे तो यहाँ शिक्षा का क्या बदलाव हुआ है जिससे कि भविष्य जो है उज्जवल होता है। हमारा देश जो है युवाओं का देश है और युवा जो ही देश के, देश का आधार रखते हैं। आज युवाओं के साथ कितना बड़ा छल हुआ है। ठीक है, मैं मान लेता हूं कि ये जो है क्या Mahendra Nath Pandey जी ने दिया। मैं ये पूछ रहा हूं कि उनके मंत्रालय से हमको क्या मिला है। अगर एक फैक्ट्री देते तो उससे काम नहीं होता। यहाँ क्या, आ, यहाँ का कोर्ट देख लीजिए, यहाँ के चंदौली जिले में अभी तक वहाँ की जो सरकारी भवन है उसको देख लीजिए, एक अस्पताल बना है आज तक उद्घाटन नहीं हो पाया है, आप उसको देख लीजिए। मूल, मूलभूत सुविधाएं हैं सर, वो मूलभूत सुविधाओं से जनता का कल्याण होगा। नौकरी पाएगा एक बच्चा, उससे उसके परिवार का कल्याण होगा। इस बात से कल्याण नहीं होगा कि हम, मेरे पैर में धूल लग, लग रहा है या यहाँ पे आके सौदा। आप अभी चाचा जी थे, इनके घाट को जाके देख लीजिए कि वहाँ पे क्या बदला हुआ।
अच्छा, बात करें अगर गंगा कितनी साफ हुई?
गंगा कितनी, बाईस हजार करोड़ रुपए का खर्चा हुआ है गंगा जी पे, बाईस हजार करोड़ रुपए पे।
भाई साहब ने कहा कि गंगा जल उठा के देख लीजिए, मतलब प्रत्य-, प्रत्यक्षम किम प्रमाणम। बाईस साल पहले, मतलब आज के दस साल पहले का इनके पास वीडियो है कि गंगा साफ थी या नहीं थी। नहीं, मैं मान रहा हूं, मैं ये, ये गंगा नहीं नहीं ठीक है, आप, आप, आप नीचे दिखाइए, आप, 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 आप
वो तो गंगा की पानी भी उठा ले।
इस पानी को हम पी सकते हैं।
नीचे दिखाइए, आप नीचे दिखाइए, दिखाइए। मैं ये दिख-,
चलिए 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 चलिए, हाँ हाँ, ये तो ये तो हम आप हम आप कचरा करते हैं।
लेकिन गंगा तो गंगा तो
ये आप, आपके द्वारा किया गया है।
गंगा तो बहुत साफ हुई है, लेकिन गंगा तो बहुत साफ हुई है, लेकिन ये कहना पड़ रहा है कि इतनी अभी सपा के पास इतनी मैल है कि उस, उस पाप को गंगा माँ भी धुल नहीं पाएंगी।
हाँ, ये तो हाँ
उन्होंने इतनी मैल अपने अंदर भर रखी है सपा, सपा के लोगों ने कि उनका पाप गंगा माँ भी धुल नहीं पाएंगी।
सफाई नहीं हूँ, मैं जनता हूँ, मैं सफाई नहीं हूँ, मैं जनता हूँ।
जबकि
और जनता का, जनता का जो काम है, जनता वो आपसे कहेगी, आज आपसे कहेगी, आप सत्ता में है, कल सपा से कहेगी, परसों भाजपा से कहेगी। आप एक कहने के लिए मत छोड़िए। आप भी
नहीं, अगर आप गंदगी की जो बात कर रहे हैं, हम आप यहाँ स्नान करने आते हैं, अगर गंदगी यहाँ फैलाते हैं तो ये हमारा आपका भी तो हम हमको आपको जागरूक भी तो।
देखिए सर, देखिए, जिस एक मिनट रुक जाइए भैया, जिस तरीके से है ना, जिस तरीके से काम हो रहा है, जैसे कह रहे हैं विकास हो रहा है, नौकरियों में भी और विभाग में भी इम्प्लीमेंटेशन होना चाहिए, नौकरी भी बढ़ानी चाहिए। आज अगर आपने यहाँ पे पाँच करोड़ का एक घाट बनवाया है तो कम से कम दो नौकरी यहाँ दे के सफाई कर्मी जो है एक्स्ट्रा रखने चाहिए थे।
ये रोजगार की बात कर रहे हैं भाई साहब, मैं एक
आपने वो क्यों नहीं किया?
चलिए,
आपको
आपने वो क्यों नहीं
अब
बताना चाहता हूँ, आप
किया?
अगर इन्होंने कहा कि अगर घाट बना है तो यहाँ सफाई,
रोजगार की बात कर रहे हैं। हाँ अब ठीक है, सफाई के लिए मैं पहले इनके विषय के रोजगार की बात कर लूँ। इनको इतनी, इतनी चीज़ें पता होनी चाहिए, अगर पाँच करोड़ इसमें लागत लगाए तो कहीं ना कहीं बनाने वाले आपके क्षेत्र के युवा, आपके क्षेत्र के वो लोग रहे होंगे जो यहाँ काम किए होंगे, उनको रोजगार मिला, तीस दिन मिला या तीन महीने मिला, उनको रोजगार मिला। जब विकास आप करेंगे तो रोजगार मिलेगा और विकास, रोजगार का आधार ही हमारा विकास है।
चलिए कुछ और लोग उनके पास है, क्या कहना चाह रहे कुछ?
जी जी भाई जो घाट बना तो घाट को बनने के पश्चात आसपास में जो भी ठेले वाले, गोमती वाले, हाँ, उन लोगों ने अपने अपने ठेले और गोमतियों को लगाना शुरू किया तो उनका रोज, उनके रोजगार को बढ़ावा मिला। यहाँ प्रतिदिन लोगों की संख्या बढ़ी है, यहाँ पे आने वाले लोगों की, सौदा करने वाले लोगों की संख्या बढ़ी है। यहाँ पे जो माननीय Mahendra Nath Pandey जी ने ये ब-, बैठने की व्यवस्था की है, यहाँ पे टीन सेट वगैरह लगवाया है, वहाँ पे बैठने वालों की संख्या बढ़ी है। तो कोई भी यहाँ पे बैठने का काम करेगा, आएगा, तो उसमें उनके नाश-, नाश्ता पानी के लिए बहुत सारी चीज़ें उसको चाहिए होती है, तो वो, वो कहाँ से वो खरीदेगा?
आपने तो तिलक उलक लगाया हुआ है, कितना बदलाव दिख रहा है?
बदलाव तो इतना है कि विपक्ष देखकर खुद ही सोच रहे हैं कि क्या बदलाव हुआ है। बदलाव से ही विपक्ष घबरा चुके हैं कि इतनी विकास की लहरें दौड़ गई हैं भारत में कि विपक्ष घबरा चुका है।
चार पंक्तियां भी माननीय महेंद्र पांडे जी के लिए बोलना चाहेंगे कि जीवन के इस रंगमंच पर माननीय Mahendra Nath Pandey जी की विशेषताओं को इंगित करते हुए कहना चाहूंगा कि जीवन के इस रंगमंच पर जिसने नित संघर्ष किया, जीवन के इस रंगमंच पर जिसने नित संघर्ष किया और अंधकारमय पथ में भी ज्योतिर्मय विमल विमर्श किया और अपने जीवन का हर कतरा, अपने जीवन का हर कतरा भारत माता के नाम किया और सक्रियता से जिन्होंने जनहित का सारा काम किया, सक्रियता से जिन्होंने जनहित का सारा काम किया।
अच्छा, वो सुना दीजिए, सुना दीजिए।
और रही माँ गंगा की बात, तो संक-, संकल्प भगीरथ बनकर जो, संकल्प भगीरथ बनकर जो इस चंदौली में आए हैं, संकल्प भगीरथ बनकर जो इस चंदौली में आए हैं और यहाँ आकर विकास की गंगा सतत बहाए हैं और यहाँ आकर विकास की गंगा सतत बहाए हैं। और माननीय Mahendra Nath Pandey जी के लिए कि ऐसे विकास पुरुष को, ऐसे विकास पुरुष को अविरल स्नेह के सुमन समर्पित हैं, ऐसे विकास पुरुष को अविरल स्नेह के सुमन समर्पित हैं और स्नेहिल के ये स्नेह शब्द माननीय Mahendra Nath Pandey जी को अर्पित हैं।
इन्होंने तो अपने कविताओं के माध्यम से बढ़ा दिया। और बाबा यहाँ स्नान करने आए थे ना बाबा, गं-, गंगा जी कितना साफ हुई है,
अरे हम तो बहुत दूर हमारे घर है, पहली बार आयल है, हम का बताएं।
पहले से कुछ बदलाव दिख रहा है आपको?
बदलाव कौन सी बात,
आपके क्षेत्र में भी, आपके क्षेत्र में कुछ विकास हुआ है?
हमरे क्षेत्र में कोई विकास नहीं है।
विकास नहीं हुआ है। कहाँ, कहाँ घर पड़ेगा आपको? चंदौली लोकसभा, चंदौली लोकसभा है, विकास नहीं हुआ है।
कमालपुर गौसपुर। हाँ हाँ नहीं
सांसद जी जाते हैं आपके यहाँ?
अब दर्शन ना भल संसद जी कैसन हुआ, बहुत लोग ना बता पाई यहाँ।
सांसद जी कभी मिलवा ना कहीं ना,
अभी वो क्षेत्र में कमालपुर अगर गए हो तो अगर उनकर कबो लगल हो मंच तो हमन अगर गैले रह जाते तो जानबा करे जा, कबो कभी नहीं दिखाई दिए।
कभी दिखे नहीं। तो इस बार क्या मूड क्या है?
अब मूड तब जो सब करी तो हमनो करे के।
बदलाव का मूड है?
अब तो भगवान जनिया का होई, अब हम कैसे कहें।
चलिए भाई, ये सांसद जी से अभी तक मिले नहीं है कि सांसद जी हैं कैसे। कुछ और लोग युवा हैं यहाँ, बड़ा मुस्कुरा रहे हैं आप। विकास हुआ है?
हम तो यहाँ रहते नहीं, हम तो रहते हैं गोरखपुर में। गोरखपुर में तो विकास हुआ है, पर यहाँ का पता नहीं मुझे।
अच्छा, गोरखपुर से आप आए हैं?
हम गोरा, हम घर तो यहीं है, हम रहते गोरखपुर में हैं।
अच्छा, रहते गोरखपुर में हैं। तो यहाँ जब पहले से आते जाते रहते हैं तो यहाँ कितना विकास हुआ है?
हमें तो कुछ नहीं दिखा यहाँ का विकास।
विकास नहीं है।
सच बोले यहाँ का नहीं दिखा।
चलिए कुछ और लोग हैं, उनके बीच भी चल लेते हैं, उनसे भी बातचीत कर लेते हैं। क्या भैया बदलाव कुछ दिखा है? कह रहे हैं कुछ बदलाव नहीं हुआ, सांसद जी जाते नहीं है।
नहीं, ये खुद ही समझ रहे हैं कि कितना बदलाव हुआ है। हम तो कहे हैं ना भैया कि यहाँ का घाट देख लीजिए, यहाँ के रोडें देख लीजिए। जब पहले दर्शनार्थी आते थे, दूर दराज से दर्शनार्थी आते, आने के लिए उनको मार्ग नहीं था। अब देखिए आरसीसी रोड बनी है, सारी सुविधाएं हम लोग को मिल रही है। अब क्या चाहिए हम लोग बदलाव में बताइए।
तो देखिए गंगा किनारे कितना विकास हुआ है, हम लोगों से बातचीत किए और लोगों से जाने कि आखिर बदलाव कितना है, क्योंकि गंगा के किनारे कहा जाता है चौमुखी विकास होता है और गंगा इस बार किसका पाप धुलेंगी और किसकी नैया पार लगाएंगी। हम लोगों से बातचीत कर लोगों से जानने की कोशिश किए और लोगों की राय जाने कि आखिर 2024 में उनके मुद्दे क्या होंगे, 2024 चुनाव में मुद्दे क्या होंगे, किन मुद्दों को लेकर इस बार जनता वोट करेगी। हमने जाना और लोगों से बातचीत की।
वीडियो जर्नलिस्ट अमर शाह के साथ विनय सिंह, News State, Chandauli.